हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो कंपार्टमेंट की डेट आ चुकी है और कंपार्टमेंट में जिनकी accountancy में कंपार्टमेंट है उन लोगों की रिक्वेस्ट पे मैं जो मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक है जो इस साल आपके एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं वो सारे के सारे लेके आया हूं। यहाँ पे आपको पूरा स्केड्यूल समझाऊंगा। जिनकी economics में है डोंट वरी, economics का भी क्लास आ जाएगा, बट पहले Accounts में आप समझ लो लाइन बाय लाइन सारे के सारे टॉपिक्स कि कौन-कौन से टॉपिक की प्रिपरेशन आपने किस तरीके से करनी है। क्लियर है यहाँ तक? अभी लगभग हमारे पास 15 दिन का टाइम है, तो जो मैंने क्लास ये स्केड्यूल बनाया रखा है ये 15 दिन का बनाया है क्लास। अगर आप एक दिन में एक टॉपिक, जो कि बहुत ही क्लास कम है, दिन भर का आपके पास टाइम होता है, एक दिन में एक टॉपिक भी अगर निपटाओगे तब भी क्लास 50 टू 60 स्कोर करोगे आउट ऑफ 80। एक दिन में एक टॉपिक। वीडियो पूरा एंड तक देखना, जिनकी भी कंपार्टमेंट आई है स्पेशली पूरा एंड तक देखना, आप खुद कह दोगे आप आराम से पास हो सकते हो। और अभी वीडियो खत्म करते ही क्लास आप काम करने लग जाओगे। ओके, तो सुनो क्लास क्या करना है। सबसे पहले अगर हम बात करें लाइन बाय लाइन, देखो सारी चीजें बताऊंगा मैक्स टू मैक्स। जिन बच्चों को इसमें कुछ ऐड ऑन करना है वो ऐड कर लेना, कुछ लोगों को लेस करना है वो लेस कर लेना, ये आपकी मर्जी होगी। लेकिन मेरे हिसाब से 15 दिन अगर आप डेली मेहनत करोगे तो आराम से 50-60 स्कोर करोगे आउट ऑफ 80। और ऑब्वियस है आपके प्रैक्टिकल में 16, 17 टू 20 तो मार्क्स होंगे ही, तो वहां पे क्लास आपके ऑलमोस्ट जो नंबर आएंगे वो 70, 70 प्लस आप स्कोर कर जाओगे आराम से 70 प्लस। लेकिन देखो अभी ये मेहनत करनी पड़ेगी आपको, और प्लीज कोई पीडीएफ मत मांगना, नोटबुक निकाल लो, कॉपी निकाल लो, नहीं है तो वीडियो पॉज करो, पहले नोटबुक निकालो और नोटबुक निकालने के बाद इन टॉपिक्स को लिखो कैसे क्या क्या करना है। क्लियर है यहां तक? देखो सबसे पहले बात करें एनपीओ की, तो एनपीओ में, एनपीओ में पक्की बात है 3 नंबर का एक टॉपिक पूछा जाएगा, मटेरियल कंज्यूम या अमाउंट ऑफ सब्सक्रिप्शन की कैलकुलेशन में। 3 नंबर का टॉपिक हर साल पूछा जाता है, आपके मेन एग्जाम में पूछा भी गया हुआ, आप देख लो। 3 नंबर में या तो मटेरियल कंज्यूम का अमाउंट पूछ लेगा या सब्सक्रिप्शन का। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्लास, बहुत ही इजी है। और मैं इन सब के क्लास आपको नोट्स, वीडियो, उन सारी चीजों के बारे में बताऊं कहां क्या मिलेगा, सब आपको बताऊंगा, लास्ट तक देखते रहना। सेकंड पॉइंट, यहां पे एक इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट है। अगर आप फॉर्मेट थोड़ा बहुत भी याद कर लो तो क्लास ये 6 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। मैं मानता हूं फॉर्मेट में थोड़ी बहुत चीजें बहुत सिंपल है, क्रॉस ट्रांसफर वगैरह। अगर आपको बेसिक एक दिन में सोचो, पूरे दिन भर में क्लास यकीन मानो मटेरियल कंज्यूम सब्सक्रिप्शन गिनती के 2 घंटे का टॉपिक है। सोचो आपको एक दिन में सिर्फ 2 घंटा निकालना है, लेकिन अगर आपका पेप, अगर आप 2 घंटे में प्रिपरेशन हो गया है, फिर बहुत सारे ऐसे टॉपिक भी होंगे जो आपको अच्छे से आते होंगे, परफेक्ट तरीके से आते होंगे, तो आप एक्स्ट्रा दूसरा टॉपिक जो है उसी दिन खत्म कर लेना। क्योंकि अगर आप पेपर के 3 दिन पहले खत्म करते हो तो आपको प्रैक्टिस पेपर मिलेगा, 3 मॉडल टेस्ट पेपर। तो उस मॉडल टेस्ट पेपर को आराम से करोगे, प्रैक्टिस करोगे, उनकी कॉपीज चेक होंगी, मैं आंसर्स मैच कराऊंगा, तब आपको पता चलेगा हाँ आप ऑन एन एवरेज कितना स्कोर कर रहे हो। अगर आप मॉडल टेस्ट पेपर में 40 मार्क्स स्कोर करते हो तो कोई ताकत नहीं दुनिया की क्लास जो आपको पास होने से रोक ले।
40 मार्क्स जो है क्लास आपको कवर करना है, पक्का आराम से पास हो जाओगे मॉडल टेस्ट पेपर में। लेकिन ये 15 टॉपिक खत्म करना है, मैं 15 दिन का टारगेट लेके चल रहा हूं, आप एक दिन में खत्म करो, दो दिन में, 10 दिन में, आपकी मर्जी है, लेकिन कोशिश करना कि 10-12 दिन तक खत्म कर ही देना ये 15 टॉपिक्स। ओके चलो, इसमें भी ऑन एन एवरेज 3 नंबर थोड़ा बहुत भी लिख के आओगे। देखो एग्जामिनर को हमेशा ये लगना चाहिए कि बच्चा मेहनती है, बच्चा कोशिश कर रहा है, एक भी क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन क्लास आपको स्किप पूरा नहीं करना है, उसको छेड़ना है, कुछ हद तक जाना है, एक दो पॉइंट लिखना है, फॉर्मेट बनाना है, जो एक दो पॉइंट लिखना है उसका अगर एंट्री है तो अच्छे से नरेशन लिखना है, प्रॉपर हैंडराइटिंग में अच्छे से, कि भैया उसमें आधा नंबर तो देगा, अगर आधा आधा नंबर भी क्लास इकट्ठा हो गया तब भी क्लास 15 नंबर तो क्लास आप कैसे इकट्ठा हो जाएंगे, बाकी, बाकी 12-13 नंबर के लिए कुछ तो क्वेश्चन आप सही करोगे या पूरे पेपर में कुछ भी सही नहीं करोगे, समझ रहे हो बात को। तो अगर आपको 0.5 मार्क्स भी मिलते हैं तब भी क्या बुराई है, पेपर में क्लास 0.5 अगर 4 बार मिल गया तो कई बच्चे 2 नंबर से फेल भी हो गए, तो ये आपने ध्यान रखना है। पी एंड एल अप्रोप्रिएशन का पूरा फॉर्मेट याद कर लेना, interest on capital, interest on drawing और बेसिकली कमीशन। अगर आप तीन तीन पॉइंट्स को अच्छे से लर्न कर लो तो आपका क्लास इसमें भी 3 टू 4 मार्क्स आपका आ सकता है। लेकिन कई बार पास्ट एडजस्टमेंट से भी क्वेश्चन आता है, तो मैं अभी उसको सजेस्ट करूंगा नहीं कि आप वो करो, अगर आप करना चाहते हो तो अच्छी बात है, टाइम मिलता है जरूर करो, otherwise P and L appropriation format कर लो, सफिशिएंट है, वहां भी 3-4 नंबर कवर करोगे। Change in profit sharing ratio class ये एक ऐसा चैप्टर है जिसको मैं कहूं आप इसके फुल फ्लेज क्वेश्चन, रिजर्व का ट्रीटमेंट और गुडविल की जनरल एंट्री पूरा कर लेना, चैप्टर 6 नंबर में कवर होगा। और आप अगर क्लास पूरा नहीं भी कर पाते, देखो इसमें भी रिवैल्यूएशन अकाउंट बनता है, इसमें भी ओल्ड रेशियो में चीजें बढ़ती हैं, इसमें भी गुडविल की entry class gaining to sacrificing होती है, एक बैलेंस शीट बनता है। तो जब सारे पार्टनरशिप में यही काम है तो आप क्वेश्चन छोड़ के क्यों आओगे, थोड़ा बहुत कुछ तो करके आओगे, ये तो दिखाओगे टीचर को हाँ मैं एफर्ट्स कर रहा हूं। तो 3 टू 6 मार्क्स अगर आपने पूरा सही कर लिया तो 6 number, otherwise 3 to 6 marks का ये कवर होगा आपका। एडमिशन हो, रिटायरमेंट हो, डेथ हो, प्लीज इसको जरूर बना लेना, और वो है रीवैल्यूएशन अकाउंट। चाहे आप एडमिशन पढ़ रहे हो चाहे रिटायरमेंट, रीवैल्यूएशन अकाउंट तीनों में आता है। और डिस्ट्रीब्यूट करने के 7 आइटम आपको याद होगा, G R, P and L, W C R, I F R, और इधर ये 3 पॉइंट है, goodwill, advertisement, suspense, P and L, ये चारों इधर बटेगा, ये तीनों इधर बटेगा, किस रेशियो में, ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। ये आपको करना है क्योंकि आपको पता है रीवैल्यूएशन अकाउंट ही अकेले प्लस 2.5-3 नंबर का रीवैल्यूएशन अकाउंट आता है, कई बार ज्यादा पॉइंट्स होते हैं तो 3 नंबर से भी ज्यादा चला जाता है। तो एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ तीनों में कॉमन है, और रीवैल्यूएशन का गेन और लॉस जो भी है वो ओल्ड रेशियो में ओल्ड पार्टनर्स में बढ़ जाता है। तो ये आपको क्लास करना है चैप्टर नंबर 5 तक। आप कोशिश करो 5 दिन के अंदर यहां तक आप अच्छे से कर लो, जो बता रहा हूं पहले वो कर लो, फिर बाद में समय बचेगा जो करना हो करो। मैं आपको मैक्स टू मैक्स 5 दिन दे रहा हूं, आप 2 दिन में करो, 3 दिन में करो। अभी आज से ही कोशिश करो कि आज का दिन वेस्ट मत जाने दो, अभी 16 दिन है, आज के दिन में क्लास आराम से आप कम से कम ये दो टॉपिक निपटा दो आज के दिन। इसकी पूरी की पूरी वीडियो क्लास मेरे उसमें है चैनल पे, एनपीओ का पूरे एक से लेकर 10 पार्ट तक। कम से कम कोशिश करो कि यार जितना मैंने करा उतना तो कर लो, ये दो पार्ट खत्म कर लो, आपके दो दिन का आपका टारगेट आज ही निकल जाएगा। आज भी पूरी रात पड़ी है, शाम पड़ी है पूरी। ये दो चैप्टर क्लास मैं कहूंगा पूरा का पूरा करो। दोनों चैप्टर एक दूसरे से लिंक है, एक गुडविल की एंट्री है, एक प्रॉफिट की एंट्री और वही बांटने वाले सात आइटम और बैलेंस शीट। तो रिटायरमेंट और डेथ, ये दो टॉपिक आप बहुत अच्छे से पूरा का पूरा कर लो। क्लास वीडियो चैनल पे अवेलेबल है। इसको करने में भले ही आप एक दिन फालतू ले लो, दो की दो की जगह तीन दिन ले लो, लेकिन यार इसे खत्म कर लो। क्यों? रिटायरमेंट और डेथ दोनों टॉपिक से अगर अलग अलग क्वेश्चन आता है तो ये दो ही टॉपिक आपको चौदह नंबर कवर करा देंगे, अगर दो में से अलग अलग आता है। अगर ऑप्शन में भी आ गया तो आठ और आठ में अगर ऑप्शन में आ गया तो आठ नंबर, अदरवाइज वैसे छह में तो बहुत कम चांस है कि रिटायरमेंट डेथ का दे दे, वैसे आठ नंबर में आया तो आठ से चौदह नंबर फिक्स है आपके, eight to fourteen marks fix हैं। तो इनमें अगर आप एक दिन एक्स्ट्रा भी लगा लेते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। डेथ चैप्टर छोटा सा है, मैंने इसकी क्लास छोटी सी दो तीन वीडियो बना रखी है, पूरा कंप्लीट डिटेल में समझा रखा है। तो आप जो गुडविल है उसकी कैलकुलेशन और प्रॉफिट की कैलकुलेशन, और हर बच्चों से बोलता हूं प्रॉफिट की कैलकुलेशन सेल बेसिस पे जरूर कर लेना, क्योंकि वेरी इंपॉर्टेंट। प्रॉफिट जो है सेल बेसिस पे कैसे निकालते हैं ये आप जरूर बना लेना। अब आते हैं डिसोल्यूशन चैप्टर पे। डिसोल्यूशन चैप्टर की बात करें तो रियलाइजेशन अकाउंट आप क्लास बनाना सीख लेना। रियलाइजेशन अकाउंट कैसे बनाना है, अभी हाल फिलहाल में डिसोल्यूशन की पांच वीडियो के अंदर मैंने पूरा डिसोल्यूशन खत्म किया। यकीन मानो अगर आप पूरे दिन मेहनत करोगे तो एक ही दिन में वो पांच वीडियो शुरू से लेके एंड तक पढ़ सकते हो। डब्ल्यूसीआर की एंट्री, रियलाइजेशन एक्सपेंस की एंट्री, प्रॉफिट लॉस जो आता है गेन और लॉस उसकी एंट्री, असेट या लायबिलिटी बेचा या टेक ओवर किया, इसके अलावा कोई एंट्री नहीं आएगा। ये मैक्स टू मैक्स एंट्रीज हैं। तो इनकी एंट्री अकाउंट कैसे बनाना है, कई बार खाली अकाउंट पूछ लिया जाता है, आपको बैलेंस शीट वगैरह नहीं, सॉरी बैंक अकाउंट और पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट नहीं पूछा जाता, तो आप ये वाला काम करोगे। दिन पंद्रह है इसीलिए मैं कंटेंट आपको ज्यादा लिखा रहा हूं। दिन कम होता तो कंटेंट कम लिखाता, तो अपनी गलती मत दोहराओ। अभी से, अभी से वीडियो एंड करके निपटाओ कि सर आज, और मुझे कमेंट में बताओ क्लास आप अभी से शुरू कर रहे हो कि नहीं। आज प्रॉमिस करो आप सब लोग में से कि कोई भी दो कंटेंट आज कवर करने, छोटे छोटे दो कंटेंट, हर एक बच्चा क्लास कमेंट करो। अगर आप चाहते हो कि मैं आपके कहने पे ये वीडियो बना रहा हूं तो आप लोग भी मेरे कहने पे काम करो। आप पास हो गए तो सबसे ज्यादा खुशी आपके माँ बाप को, फिर आपको और फिर मुझे होगी। तो प्लीज मेहनत करो। दो कंटेंट मुझे कमेंट में हर कोई स्टूडेंट बताओ कि आप कौन से वो दो कंटेंट है जिन्हें क्लास निपटाना चाहते हो और कौन कौन सा टॉपिक की आप वीडियो चाहते हो, कौन सा बहुत टफ है, कौन सा बहुत इजी है। लिखो पैराग्राफ, डालो नीचे, एक एक कमेंट पढ़ूंगा, इस वीडियो का एक एक कमेंट पढ़ूंगा। सब लोग प्लीज नीचे कमेंट में लिख के बताओ कौन कौन सा टॉपिक आपको समझना है, कौन सा आपको आता है। भरो लंबे लंबे पैराग्राफ। आज ये मौका आपके पास, आपकी सारी चीज सुनूंगा और उसके हिसाब से काम करूंगा। ये पंद्रह दिन मैंने पूरा का पूरा अपने आप के लिए अपना सारा चीज सेक्रीफाइस कर दिया, सब छोड़ दिया। मेरे क्लास कुछ प्लान्स भी थे, सब प्लान बंद कर दिया, बस अब यही काम करना है, आप लोगों के लिए मेहनत करनी है।
और जो बहुत वीक है क्लास उनके लिए लास्ट में बताऊंगा, एक ऑप्शन उनके लिए भी है। आप पहले ये देखो, ये आठ टॉपिक। अब मान लो बैलेंस शीट, ये क्लास कंपनी ना, कंपनी एक बैलेंस शीट बनाती है 2013 के अकॉर्डिंग एक बैलेंस शीट बनती है, उसका एक्सट्रैक्ट बहुत ईजी है क्लास, ये बोनस है। ये मैं आपको क्लास वीडियो भी प्रोवाइड करा दूंगा, सिखा भी दूंगा, ये कंप्लीट आपके लिए बोनस है। आप ये टॉपिक अगर आप बनाओ तो तीन से चार नंबर एग्जामिनेशन में बिल्कुल पूछा जा सकता है। अदर देन कैश गारंटी है, लिख के ले लो, आएगा ही आएगा। शेयर्स में, डिबेंचर में मिक्स भी आ सकता है कि बिल्डिंग खरीदा, थोड़े से शेयर दे दिए और थोड़े से डिबेंचर दे दिए, तो मिक्स टॉपिक में भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। Asset to vendor, vendor to cash, vendor to share capital to debenture to SPR, खत्म, एंट्री यही है। अगर डिस्काउंट पे इशू किया तो डिस्काउंट को डेबिट कर देना, और नंबर ऑफ शेयर निकालने की आपको पता ही कैसे निकालते हैं, amount payable upon issuing price. Daily एक टारगेट बना लो बस, आज पहले दिन में अगर आप दो वीडियो खत्म कर दोगे तो सोचो दिन भी खत्म नहीं हुआ, दो वीडियो, फिर बचेंगे पंद्रह दिन तेरह वीडियो। सोचो पंद्रह दिन तेरह, लीड ले लो, आज दो कल दो, छोटे छोटे टॉपिक निपटाओ, खत्म करो। फॉरफीचर रीइश्यू, बच्चों ने बोला सर प्रोराटा की वीडियो दो, मैंने प्रोराटा का वीडियो भी प्रोवाइड कराया है। अगर आप कहते हो तो इन सब टॉपिक के भी क्लास आपको प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन कमेंट बताओ क्या आता है, किसका चाहिए। ये नहीं कि सीधे आप बोल सर सारा ही दे दो, ऐसी चीजें नहीं होती क्लास। थोड़ा सा खुद भी सिंसियर बनो और सीरियस रहो, जितना मैं सीरियस हूं। अगर चाहते हो मैं काम करूं आप लोगों के लिए दोस्त, तो आपको भी मेरे लिए काम करना पड़ेगा। Forfeiture reissue, full fledge questions pro rata के ये आ सकते हैं कई बार। फॉरफिट रीइश्यू छह नंबर का या तीन नंबर में पूछ लिया जाता है, और प्रोराटा आठ नंबर का आएगा, और आठ नंबर के क्वेश्चंस में आठ नंबर का ऑप्शन रहेगा उसी में ही, और वो भी प्रोराटा से ही होगा या क्लास अंडर सब्सक्रिप्शन से होगा, होगा शेयर्स का ही। क्लियर है क्लास? और हम पूरी एंट्री नहीं करेंगे यार, कैपिटलिज्म नहीं लाएंगे, हम बैंक टू एप्लीकेशन तो करेंगे, हम अलॉटमेंट टू कैपिटल तो करेंगे, हम बैंक टू अलॉटमेंट करेंगे, कुछ तो लिखेंगे, एंट्री फॉर्मेट बनाएंगे, नरेशन लिखेंगे, आधा तो देगा, एक तो देगा ना क्लास। हमें एक एक चिंदी चिंदी नंबर को भी इकट्ठा करना है, 0.2525 मार्क्स से भी हमें इकट्ठा करना है, बिल्कुल मिस नहीं करना। कॉलेज की लाइफ जीना चाहते हो, आगे पढ़ना चाहते हो, अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट चाहते हो, तो प्लीज यार मेहनत करो, क्योंकि आपकी मेहनत से ही क्लास आपके पेरेंट्स खुश हो सकते हैं, और उनको खुश करने के लिए एटलीस्ट इतना तो काम आपको करना पड़ेगा। इंटरेस्ट ऑफ डिबेंचर और डिस्काउंट राइट ऑफ, मुझे बहुत ज्यादा चांस नहीं है पूछा जाएगा, लेकिन डिबेंचर चैप्टर में ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और कई बार जिनकी उम्मीद नहीं होती वो बहुत सिंपल सा टॉपिक वो तीन नंबर में पूछ सकता है। तो थ्री मार्क्स का मैं ये मान के चल रहा हूं, 200% आएगा ही आएगा। लो मैंने आपको पेपर समझ लो एक तरीके से बता दिया पहले ही। ये क्वेश्चन क्योंकि हर साल पूछा जाता है, ऐसा कुछ नहीं कि मेरे पास कोई पेपर है, हर साल ये क्वेश्चन पूछा जाता है। पास्ट पेपर उठा के देख लो तो क्लास रिडम्पशन प्रीमियम पे इशू पार पे इसकी जनरल एंट्री से तीन नंबर क्वेश्चन एवरी ईयर पूछा जाता है, बिल्कुल इसको मिस नहीं करना।
अगर आपको कोई भी वीडियो सर्च करनी है तो आप उस वीडियो का नाम लिखो, आगे मेरा नाम लिख दो, आपको क्लास यूट्यूब पे वो वीडियो मिल जाएगा, उसको आप स्टडी करना। फिर भी अगर कोई दिक्कत परेशानी है तो इंस्टाग्राम पे क्लास आप मुझे फॉलो कर सकते हो। मैं कोशिश करूंगा, देखो अभी कंपार्टमेंट के टाइम पे मैं बहुत ज़्यादा बिजी हूँ, ये ट्रुथ है। मेरे पास बहुत ज़्यादा बच्चे पढ़ते हैं कंपार्टमेंट के, मैं उनके लिए बिजी हूँ, तो उनके लिए मैं काम करता हूँ, वो मेरी पर्सनल क्लासेस लेते हैं, उन्होंने मेंबरशिप ज्वाइन कर रखी है। तो आप प्लीज़ बुरा मत मानना, कई बार मैं लेट रिप्लाई करता हूँ, मजबूरी बहुत सारे बच्चों की होती है इसलिए। तो यार इतना समझो, अगर आदमी आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट इतना कर रहा है, थोड़ा आप समझा करो कि अगला आदमी कहाँ बिजी है, किस चीज़ के लिए बिजी है। क्लियर है क्लास यहाँ तक? कंपैरेटिव कॉमन साइज, इसकी वीडियो में डाल दूंगा क्लास आपको आजकल में ही या कल परसों के अंदर ही आ जाएगा। चार नंबर ये पक्के कर लो, कंपैरेटिव इनकम स्टेटमेंट या कॉमन साइज इनकम स्टेटमेंट और balance sheet, absolute change, percentage change comparative में, कॉमन साइज में दोनों का परसेंटेज चेंज, आराम से चार नंबर कवर होगा। और ये एक ऐसा टॉपिक है जो बोनस है, आना ही आना है पेपर में और यही आना है। लास्ट आपका कैश फ्लो है। फॉर्मेट अगर आप याद कर लो, पांच वीडियो कैश फ्लो की डाली है, अगर आप एक दिन में एक एक घंटे का ब्रेक लेके भी पांच वीडियो देखोगे तो सुबह से लेकर शाम तक पूरा कंप्लीट हो जाएगा। जितने क्वेश्चन मैंने कराए सिर्फ और सिर्फ उतने क्वेश्चन। इससे बड़ी बात मैं क्या बोलूं, आप पांच क्वेश्चन मेरे कराए हुए कर लो, गारंटी है पेपर जो है उन्हीं पांचों के अंदर से फंस जाएगा। एक नहीं बोल रहा, पांच टॉप एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो क्लास मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है कैश फ्लो के, उनको बना लो, ये क्लास कवर होंगे। और आपको जान के हैरानी होगी, अगर मैं क्लास इनमें सारे नंबर जोड़ता हूं तो ये क्लास बनता है आउट ऑफ 80 60 मार्क्स, यानी कि 80 में से 60 नंबर का मैंने कराया। लेकिन मैं ये नहीं बोलूंगा कि 15 के 15 टॉपिक ही पेपर में फंस जाएंगे, मैं 15 नहीं 10 टॉपिक मानता हूं पेपर में फंसेंगे, तब भी क्लास आपके 45 मार्क्स कवर हो रहे हैं 10 टॉपिक से। 10 टॉपिक तो फंसेगा ही फंसेगा 15 में से, गारंटी है। कहां देगा एग्जामिनर, क्या देगा आपको, तो ये आपके 45 मार्क्स जो है यहां पे सिर्फ इन चीजों से कवर होंगे 45 मार्क्स। इसके अलावा मैं दो चीजें आपको बताता हूं। मैंने क्लास इसके अलावा कई सारे बच्चों ने बोला कि सर एमसीक्यू कराओ, वो एमसीक्यू जो बहुत एक्सपेक्टेड है। मेरे चैनल पे बहुत एमसीक्यूज है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा मैं 200 एमसीक्यूज की सीरीज लेके आऊंगा। हजार एमसीक्यू क्लास में पहले सोच रहा था, लेकिन हजार एमसीक्यू बहुत ज्यादा हो जाता है और उसमें फिर इतने सिंपल सिंपल क्वेश्चन मुझे पुटअप करने पड़ेंगे जो फायदा नहीं है, जो आप सबको भी आता होगा क्लास कि डिबेंचर से पहले 9% क्या है, तो यार ये इंटरेस्ट है, ऐसे क्वेश्चन मैं देना नहीं चाहता, ताकि देखो बी दो सौ बहुत होता है, क्वेश्चन 20 ही आने हैं, मैंने 10 गुना क्वेश्चन दिया है, मैं फिर भी उम्मीद करूंगा इस 200 में से मैं ज्यादा बड़ी बात नहीं बोलूंगा, 10 क्वेश्चन तो आपके एग्जामिनेशन में फंसेगा ही फंसेगा। यहां पे ये कवर होंगे आपके 10 मार्क्स, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। कभी ये मत सोचना कि सीधा वही क्वेश्चन फंस जाएगा, उसी से रिलेटेड उस क्वेश्चन को आता है तो वो भी कर लोगे। इस टाइप के 10 क्वेश्चन फंसेंगे, 10 नंबर आपके यहां कवर होंगे। और लास्ट में आपकी थियोरी, लास्ट में आपकी जो थियोरी है ये कवर होगा। अब आप लोग मुझे बताओ, मैं जो 200 एमसीक्यू लाने वाला हूं इसके लिए मैं चार वीडियो सोच रहा हूं या पांच वीडियो सोच रहा हूं बना दो। हर के देखो एमसीक्यू क्लास 40 एमसीक्यू करने मुझे एक घंटे का समय लगेगा, आपको कराना भी है समझाना भी है, तो मैं सोच रहा हूं पांच सीरीज बना दूं, पांच मतलब कि पांच अलग अलग वीडियो बना दूं 40-40 एमसीक्यूज के और 200 एमसीक्यूज आपके कवर कर दूं इस कंपार्टमेंट के सेशन के लिए। बाकी पूरी theory, important point, reserve capital, capital reserve, SPR का यूज कहां करते हैं, यूजर्स कौन कौन होते हैं, हेडिंग सब हेडिंग पक्का आएगा तीन नंबर में, हेडिंग सब हेडिंग, ये इंटरेस्ट लोन कितना लगता है, क्या लॉस पे भी लगता है, कितना परसेंट लगता है, कैपिटल पे कितना परसेंट लगता है, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म और डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप में क्या अंतर है, और क्लास इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्लास जितनी भी थियोरी है जो एग्जामिनेशन में मोस्ट एक्सपेक्टेड है, डिसोल्यूशन के वेज अलग अलग, वो सारी चीजें क्लास एक दिन में आपको कराऊंगा। तो ये मैंने टारगेट बना लिया है, ये मैंने आपको सारे क्वेश्चन दे दिए हैं। आप सब लोग कमेंट में अपनी राय बताओ, और जितने भी बच्चे हैं क्लास, अगर आप मेहनत करना चाहते हो तो प्लीज इनकी लिस्ट कॉपी में बना के रख लो, शुरू से लेके एंड तक अच्छे से लो, ये से स्क्रीनशॉट लो और फटाफट लिख, लिखना चालू कर दो। ये लो स्क्रीनशॉट इसका और क्लास ये लो स्क्रीनशॉट इसका, और लिख के कंटेंट उठाओ। और आज मुझे कमेंट में हर कोई बताओ वो कौन से दो पार्ट हैं जो आप आज निपटाने वाले हो, और डेली की वीडियो आएगी, डेली आप मुझे बताओगे सर आज ये दो पार्ट निपटाया, इनकी वीडियोस कौन-कौन सी चाहिए क्लास आपको, ये सारी चीजें। अगर इसके अलावा भी किसी बच्चे को लगता है कि सर कोई और टॉपिक है जो इस साल बहुत इंपॉर्टेंट है, वो क्लास मुझे हर कोई कॉमेंट करके बताओ जो आपको लगता हो, आपकी किसी टीचर ने आपसे शेयर किया हो, आप मे भी अलग-अलग अच्छे-अच्छे बहुत सारे टीचर से आप पढ़ रहे हो, तो अगर आपको वो बताते हैं तो मैं उनकी भी तैयारी आपको करा दूंगा। और अगर आप लोग क्लास मेरे साथ लाइव पढ़ना चाहते हैं और आप पे कर सकते हो, मेरा स्पेशल बैच आप अटेंड करना चाहते हो इन 15 डेज के लिए, आप मेरा स्पेशल बैच अटेंड करना चाहते हो, एक नॉमिनल सी फीस है जिसमें लाइव पढ़ाते हैं, आपका पर्सनल नंबर मिलता है जहां आप मेरे से बात कर सकते हो, डाउट पूछ सकते हो, ग्रुप में डाउट सॉल्विंग होती है, डेली सुबह से लेकर रात तक आपके लिए काम होता है, मॉर्निंग में भी पढ़ाई होती है, नाइट में भी पढ़ाई होती है, उनका डिस्कशन, ये सारी चीजें, पीडीएफ, इंपोर्टेंट नोट्स, एमसीक्यू सब कुछ यहां मिलता है। तो अगर क्लास आपको क्लास वो क्लास करनी है, पेड बैच है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो, आज ही आप ज्वाइन कर सकते हो, कल की क्लास आप मिल जाए। Seven double zero three six five six two five ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है। व्हाट्सएप करो, are if you are agree तो आप व्हाट्सएप करो क्लास कि हाँ आप अग्री हो, और क्लास अपनी फीस पता करके आप आराम से बैच ज्वाइन कर सकते हो अगर आप पे कर सकते हो तो। ध्यान रखना, मैं कभी भी किसी स्टूडेंट्स को नहीं कहता कि आप स्पेशल बैच ज्वाइन करके ही पास हो गए, मत करो स्पेशल बैच ज्वाइन, ऐसे भी क्लास यहाँ पे मैं सारी चीजें करा दूंगा, आपको पास करा दूंगा। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी क्लास डाउट्स कमेंट में सॉल्व नहीं होते, जिनको बार-बार डाउट्स आता है, क्वेश्चन में अटक जाते हैं, वो क्वेश्चन छोड़ देते हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट स्ट्रांग नहीं है क्लास, कॉन्फिडेंट नहीं है, डीमोरलाइज है, डीमोटिवेट है, एक बार क्लास आप बात करो, अगर आप मोटिवेट ना हो जाओ और अपने आप पढ़ने लग जाओ तब कहना क्लास। क्लियर है यहाँ तक? मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, आप लग जाओ काम पे। अगर आपको स्पेशल बैच ज्वाइन करना है तो ही आप मैसेज करो, अदरवाइज यहाँ पे मैं डेली आप लोगों के लिए मेहनत करूंगा, वीडियो लेके आता रहूंगा और गारंटी है इस बार कंपार्टमेंट के एक एक बच्चों को निकालना है, फीडबैक भी लेंगे बाकी सारे आपसे, ठीक है। तो क्लास आज के लिए इतना ही, आप आराम से पढ़ाई करो, मेहनत करो, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care. Comment करना, लाइक करना यार, जितने भी स्टूडेंट हैं कंपार्टमेंट के उन तक प्लीज ये वीडियो शेयर जरूर कर देना ताकि उनका भी फायदा हो, वो भी पास हो जाएं। आपका दुख उनका दुख एक ही है, तो उन सब तक वीडियो शेयर करो, लाइक करो, नीचे अपनी राय देना। Take care, bye bye, God bless you.